नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से हम लोग आपके लिए जॉब अपडेट लेके आए हैं और इस बार जो जॉब अपडेट रहेंगे वो National Institutes of Electronics and Information Technology Shimla के द्वारा जारी किए गए हैं। उनसे रिलेटेड ये अपडेट है हमारा। तो अगर किसी ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन ऑन रखें, क्योंकि जितने भी हम लोग जॉब अपडेट लेके आ रहे हैं वो टाइम से आपके पास पहुँच सके। और पिछली कुछ वीडियो में भी हमने आपके लिए अलग अलग जॉब अपडेट लेके आए थे। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो हमारी Himindia education YouTube channel पर विज़िट करके वहाँ जॉब प्लेलिस्ट नाम से एक प्लेलिस्ट बनी है, उसमें जाके वो जितनी भी पुरानी जॉब अपडेट्स हैं उन पर भी विज़िट कर सकते हैं और उन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं इस नोटिफिकेशन के साथ जो National Institutes of Electronics and Information Technology Shimla के द्वारा जारी किया गया है। तो इसमें जो है दो पोस्टों के लिए वैकेंसी भरी जानी है, एक होगी JUNIOR TRAINER और दूसरी JUNIOR FACILITY, JUNIOR FACULTY। First जो पोस्ट है वो STENO TRAINER की पोस्ट है। इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस में बताया गया है कि इनको ग्रेजुएशन चाहिए, किसी भी फील्ड में आपकी ग्रेजुएशन की होनी चाहिए, साथ में गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से आपके पास स्टेनोग्राफी का कोर्स होना चाहिए। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के साथ साथ तीन इयर्स की इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग और शॉर्ट हैंड की आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, मतलब इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग और शॉर्ट हैंड का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। और साथ में कंप्यूटर में किसी भी अवेयरनेस में आपका सिक्स मंथ का डिप्लोमा होना चाहिए। कोई भी सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए जिसमें आपने कंप्यूटर अवेयरनेस से रिलेटेड कोर्स किया हो। तो ये चार कंडीशन है जो है STENO TRAINER के लिए National Institutes of Electronics and Information Technology Shimla के द्वारा मांगी गई है। दूसरी जो इसमें वैकेंसी है वो JUNIOR FACULTY की वैकेंसी है। JUNIOR FACULTY के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, साथ में बीएड होनी चाहिए आपकी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और स्किल तो आपके पास इंग्लिश और जनरल नॉलेज अवेयरनेस के होने चाहिए। और एक्सपीरियंस की बात की जाए तो तीन इयर्स का, तीन साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास, और कंप्यूटर अवेयरनेस का सिक्स मंथ का सर्टिफिकेट इनके द्वारा भी मांगा गया है। और प्रेफरेंस उन कैंडिडेट को दी जाएगी जिन्होंने निल्ट के through O level, A level या P G D C A या डी सी ए या सी सी ए, सी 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 का कोर्स किया हो। तो ये दो वैकेंसी जो है निल्ट में भरी जानी है। और इसके लिए जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो बाईस सितंबर है। बाईस सितंबर से पहले पहले आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना होगा। और एज लिमिट जो इसमें रखी गई है वो पैंतीस वर्ष है। पैंतीस वर्ष से नीचे वाले कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये वैकेंसी होगी प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरी जाएगी। हाँ, कल को आप इसको रेगुलर या परमानेंट इन फ्यूचर में आप इसके लिए कोई भी आप इसमें कंसीडर नहीं, कभी भी कंसीडर नहीं किए जाएँगे, तो आपको जो प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ही रखा जाएगा इसमें।
इसके अलावा दोस्तों इसमें साफ साफ लिखा गया कि इनके द्वारा शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट को ही इंटरव्यू के द्वारा इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो शॉर्ट लिस्ट ये खुद करेंगे। और लोकेशन जो इन्होंने बताई है कि प्लेस ऑफ पोस्टिंग जो आपकी रहेगी वो डिस्ट्रिक्ट मंडी में रहेगी। हाउएवर कैंडिडेट को बाद में कहीं भी पूरे ऑल ओवर हिमाचल में प्लेस किया कर सक किया जा सकता है। और इसके लिए इस पोस्ट के लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज़ की फ़ी पे करनी होगी, जो कि आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम के थ्रू किसी भी ऐप के थ्रू आप इनको पे कर सकते हैं। और अप्लाई करने का जो लिंक है वो हमने अपनी website W W W him dash India dot com पर भी अवेलेबल करवा दिया है, तो आप वहां से विज़िट करके भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जितने भी कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। और फीस जो अगर आपने वन टाइम पे कर दी तो इसको रिफ़ंड नहीं किया जाएगा। और सैलरी स्ट्रक्चर की बात की जाए दोस्तों तो इसमें सैलरी स्ट्रक्चर का कहीं भी जिक्र नहीं किया गया, तो सैलरी स्ट्रक्चर की क्वेरीज के लिए आप निल्ट शिमला में कॉल कर सकते हैं। तो इस जॉब अपडेट में दोस्तों इतना ही। जैसे कुछ और जॉब अपडेट मिलेंगे हम लोग आपको उससे भी अपडेट करवाते रहेंगे। Thank you for watching Himindia education.